मामला क्या है, सोशल मीडिया पे बहुत सारे गीदड़ टाइप के लोग आते हैं और गाली गलौज धमकी ये सब करते रहते हैं। तो एक दो आएगा तो उससे रक्षा तो अपनी डंडा से लेके कर लूँगा। अब गीदड़ की तरह डरपोक की तरह झुंड में आएगा तो उसके लिए तो अपनी आत्मरक्षा के लिए तो हथियार की ज़रूरत होगी ना।
कि अगर वो जनेऊ नहीं पहनेंगे तो हमारा क्या जाता है, हम तो पहनते नहीं, उनके हेल्थ के लिए हम बोल रहे हैं भाई। अगर आज वो बिना नहाए धोए जा बिना नहाए धोए जा रहे हैं, बदबू आ रहा है उनके शरीर से, पूजा कराने जा रहे हैं, ग्यारह रुपया दक्षिणा मिल रहा है, नहा धोकर जाएंगे, सेंट लगा कर जाएंगे तो इक्कीस रुपया दक्षिणा मिल। हम तो भैया ब्राह्मण हितैषी हैं।
नमस्कार साथियों, मैं ब्रजमोहन और इस वक्त हूं डॉक्टर रतनलाल जी के पास में और उनके साथ पास में ही है डॉक्टर ओम सुधा जी। तो आज हम जानेंगे जिस प्रकार से एक कहावत है कि शिकारी आता है जाल फैलाता है, जाल में नहीं फंसना चाहिए। जिस प्रकार से महंगाई एक मुद्दा है, बेरोजगारी है, तमाम अर्थव्यवस्था देश की बिगड़ी हुई है, तो क्या इन सभी व्यवस्थाओं से ध्यान भटकाने के लिए देश में तमाम प्रोपेगेंडा अपनाए जा रहे हैं? और दूसरी बात यह है कि डॉक्टर रतनलाल जी ने गृह मंत्री, प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति महोदय जी को सुरक्षा, अपनी सुरक्षा को लेकर AK 56 के लिए लिखा है। तो सर क्या कहना चाहोगे, क्या है पूरा मामला?
मामला क्या है, सोशल मीडिया पे बहुत सारे गीदड़ टाइप के लोग आते हैं और गाली गलौज धमकी ये सब करते रहते हैं। तो एक दो आएगा तो उससे रक्षा तो अपनी डंडा से लेके कर लूँगा। अब गीदड़ की तरह डरपोक की तरह झुंड में आएगा तो उसके लिए तो अपनी आत्मरक्षा के लिए तो हथियार की ज़रूरत होगी ना। तो मैंने बहुत देखा हूँ, सबको हर जगह धमकी मिल रही है, एफ आई आर हो रहा है, मार पीट हो रहा है। तो मैंने राष्ट्रपति प्रधान प्रधानमंत्री जी को लिखा है और कॉपी राष्ट्रपति होम मिनिस्टर एससी कमीशन को भी भेजा है कि AK 56 का लाइसेंस या तो बॉडीगार्ड हमें प्रोवाइड कराया जाए AK 56 वाले दो, या AK 56 हमें लाइसेंस प्रदान किया जाए।
तो सर ऐसा नहीं लग रहा है कि जो मतलब चाहती थी बीजेपी या सत्ताधारी पार्टी के इस प्रकार का माहौल आए, सिर्फ इंसान मंदिर मस्जिद में झगड़ता रहे, वो दिन अब आ गया है?
अब देखिए, तो समाज बहुत सारा लेयर्स पेच होता है, ये भी चलता रहेगा और अधिकार के लिए संघर्ष भी चलते रहेंगे, सब चलता। तो समाज को तय करना है उसको मंदिर मस्जिद में हिंदू मुसलमान में फंसना है या अपने संवैधानिक अधिकारों के लिए लड़ना है, ये तो लोगों को तय करना होगा। हमें अब विचार अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, हम अपनी बात रखेंगे, पढ़ के पेज नंबर के साथ रखेंगे। उस पर कोई अगर उसको कर्व करने की कोशिश करेगा तो हम हम अपना संवैधानिक जो कोर्स ऑफ एक्शन है लेंगे।
हमारे साथ में डॉक्टर ओम सुधा जी हैं, इन पर एफआईआर की गई है एक टिप्पणी को लेकर। तो सर मामला बताइए, क्या मतलब?
मैंने एक जगह वीडियो में कहा कि जो जनेऊ होता है, जो ब्राह्मण पहनते हैं जनेऊ धागा, उसमें बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। दूसरी बात हमने कही कि जो पुजारी ब्राह्मण पूजा पाठ कराते हैं मुझे घिन आती है, तो मैं प्रतीक रूप में कहता हूं कि उससे मुझे घिन आती है। और अभी पीछे चर्चा हो रही थी कि जनेऊ और समानता का प्रतीक है, इसलिए उस पर बात कर। तो मेरी बात को गलत भी साबित करने के लिए उनको मेडिकल बोर्ड का रिपोर्ट चाहिए, डॉक्टर्स की रिपोर्ट चाहिए, वैज्ञानिकों की रिपोर्ट चाहिए कि मैंने कहा जनेऊ में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। इस बात से अगर आपत्ति है तो साइंटिफिक प्रूफ लाइए आप, हम तो कह रहे हैं कि होती है। इसी मुद्दे पर उन्होंने एफआईआर करा रखा है। वो सोचते हैं कि हम लोग डर जाएंगे, लेकिन हम लोग अंबेडकर, फुले, पेरियार, कबीर को मानने वाले लोग हैं। सावित्रीबाई फुले पर तो गोबर फेंक दिया जाता था, फिर वो स्कूल जाती थी पढ़ाने। बाबा साहब को मटके का पानी नहीं पीने दिया जाता था, फिर भी उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी क्रांति भारत में की, सामाजिक क्रांति की। तो हम लोग तो उसी परंपरा के हैं। ये लोग एफआईआर से क्या डराएंगे? पहले से ही मेरे ऊपर बोलने लिखने का तेईस एफआईआर है, एक और हो गया, क्या असर पड़ता है? जेल में डालेंगे, फांसी, क्या करोगे भाई? हम तो बाबा साहब की संतान हैं, हम संविधान की बात, लोकतंत्र की बात, अपने समाज की बात, समानता की बात करते रहेंगे।
जिस प्रकार से जनेऊ को लेकर आपने टिप्पणी की और उसके लिए आप पर एफआईआर कर दी गई, तो इस प्रकार से जो तमाम जो लोग हैं जो सवर्ण समाज के, उन पर तो एक एक तरफ से पूरे घर वाई घर मतलब प्रत्येक घर से एफआईआर होना चाहिए। उसका भी लॉजिक बता रहा हूँ कि आपने उनके धंधे से गिना दी आपको। सीधी सी बात है, जनेऊ और ये तमाम कर्मकांड क्या है, एक धंधा है। इसी प्रकार से ये जब कोई स्वच्छ कार मतलब नाली साफ करने वाले हमारे वाल्मीकि भाई हैं, नाली उतरते हैं, तो ये भी कई बार गिनाने की बात करते हैं, हमें गिनाती है। तो इसमें ये दो दोहरी नीति क्या?
नहीं नहीं, गंदगी से घिन आती है, लेकिन आप जो घिन करते हैं वो जाति के आधार पर करते हैं। हम जाति के आधार पर नहीं, हम अप्रोप्रिएट गंदगी की बात करते हैं और उस जनेऊ को की बात कर रहे हैं जो प्रतीक ही है गंदगी का। कैसी गंदगी? आदमी आदमी में भेदभाव। तो जनेऊ असमानता का प्रतीक है ना। अगर सबके लिए समानता का प्रतीक है तो हम क्यों नहीं जनेऊ पहन सकते हैं? कोई ब्राह्मण ही क्यों पहनेगा? और जहां तक आपने बिजनेस की बात की तो उसके हिसाब से देखें इसका पॉजिटिव एस्पेक्ट भी है ना, कि अगर वो जनेऊ नहीं पहनेंगे तो हमारा क्या जाता है, हम तो पहनते नहीं, उनके हेल्थ के लिए हम बोल रहे हैं भाई। अगर आज वो बिना नहाए धोए जा बिना नहाए धोए जा रहे हैं, बदबू आ रहा है उनके शरीर से, पूजा कराने जा रहे हैं, ग्यारह रुपया दक्षिणा मिल रहा है, नहा धोकर जाएंगे, सेंट लगा कर जाएंगे तो इक्कीस रुपया दक्षिणा मिल। हम तो भैया ब्राह्मण हितैषी हैं। ये ब्राह्मण समाज का कुछ लंपट लोग समझ नहीं पाया कि हम ब्राह्मण हितैषी बात कर रहे हैं, ज़्यादा दक्षिणा उनको मिले, उनको बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाव हो। हम तो ब्राह्मण हितैषी हैं, ब्राह्मणों को आप ही समझा सकते हैं।
नहीं सर, बात मैं वही जा रहा था कि मतलब जैसे घृणा करते हैं ना, जैसे अनुसूचित जाति के लोग हैं, दलित हैं, तो वो कहते हैं कि हम उनसे घृणा नहीं करते, उनके कर्म से घृणा करते हैं। तो अब उनके कर्मों से अगर किसी को घृणा आती है तो ये इस पर एफ आई आर नहीं होना चाहिए।
दोनों दो, दो, दोनों मामले देखिए इतर हैं। एक तो साफ सफाई का काम करना, सफाई का काम करना और एक गंदा पहनना, तो उससे किसी को भी घिन आएगी। उन्होंने नफरत का काम किया है। और अभी तो रतनलाल सर चर्चा भी कर रहे थे कि जनेऊ जो है असमानता का प्रतीक है, तो असमानता के हर प्रतीक से हमको नफरत है, घिन आती है असमानता के हर प्रतीक से।
थैंक यू सर. तो ये थे डॉक्टर ओम सुधा जी, तो इन्होंने एक जनेऊ पर टिप्पणी की परिसंघ के आप महासचिव हैं, राष्ट्रीय महासचिव हैं।
राष्ट्रीय महासचिव।
तो आप देखते रहिए Janhit Awaz. आपको ये चर्चा कैसी लगी अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दें। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नमस्कार।